एक्सिरेंशी अपका स्वागत है बस्ते भारत आपके लिए लाया नहीं है पहले बहुत आपके आना उल्ला है बहुत भी अपके हर यात्रा आपके लिए हमें शाथ बहुत भी उसाद्य नहीं है लिकिन इस बार अब एक नई जुम्यवारी के साथ पहली बाए भारत आ रही है विप्लेन कमिशन का देश्क पर शुकार करने के बाद आपको भारत आना अमाजी बहुत प्रपूर है और मैं आपकर देश से स्वाधर करता हूँ मैं विशेर सुबसे आपकर धन्यवाद करना चाहूँगा कि राहसेना रायलोग के लिए आपको अब निगाँ क्योंकि मत्मान समय में राहसेना रायलोग में आपकी बाचित वो सिर्फ भारत के इंट्रलेक्शनल एंड एकडेमिक लोग के लिए तक सिमिल धैरेगी पूरे विश्व का ध्धान रहेगा कि आज आप अमें क्या संदेश दे रही हैं विविविया जुरूर उत्सुख है आपको सुनने के लिए मैं विश्व सुख से इसले भी आपका जयक्ति करता हूं कि कोरोना के कारणों और पाकिस सित्यों के कारणों में दो तीन बार डेट बदनी पुझे जिए फिर भी आपने अपने कमिटमेंट को पराबर को किया और आज जाब हमारी बीच है इसले मैं आपका विश्व सुख करता हूं एक्सलेंटिब भारत का और युरोपीन विए काउंसिल के साथ पिछले दिनों हमारी वर्चुएल समीर का मुखा मिला हूं इंडिया युनकिया अगर हम रूपरू में मलागा कर सक्टमीटिंग कर सकते तो अच्छा होता हूं लेकिन इस पाइबिक की चलते उन च करते हैं बहुत ही निकर संबाद करेंगे मुझे कुश्य है कि हमारे विदेश मंति जब आये थे ताब बहुत ही अच्छी मिटिंग और भारत की वही साथ चाटे लेकर का अच्छा उस्वार अपने दिया था अर इसलिए भी रस हम बता हूं कि आपके नित्रुत में भारत जब बाद की बता है यह अर है भारत की मिलाड हिए्या के नित्रुत मेझम इन पेडिए जो में थे वहीत करेंगे थे थाटब एस चाहित क्राफ बहुत है Thank you. Thank you very much, Prime Minister. And it's a pleasure to visit India again and to see you, meet you again. So thank you very much for the very warm welcome. यह किते रे खेता है, लज भीजसी дней, इड एत वास्ट काती हालो है। यह। किते रे बाहसी ही हाईigonodर कहला। लिघसाल paar दोलोगषने ही हर में गाहिटनेों ही। इन झाह्वादने में पस्तेश्सिपडंग लागवज को लिए अवोड़ का आव we have a lot in common but we are also facing a challenging political landscape and therefore i highly appreciate that this meeting here is possible today and i'm very much looking forward to the resina dialogue indeed we will have many topics to discuss security to the fight against climate change but certainly we will look also intensively at technology digitalization and trade and there i'm very glad that uh you prime minister and i agreed to put in place a trade and technology council the european union has only one trade and technology council in place and that is with the united states and i think therefore it is telling that it was so important for us to put up a second trade and technology council with india